तो मुनावर ने नॉमिनेट क्या कर दिया? Ayesha Khan तो और ज़्यादा गंदगी पे उतर आई है, चिथड़े उड़ाने वाली हैं, भैया तैयार हो जाइएगा। और भी चार पाँच बातें हैं जो कि बताने वाली हैं, जो कि बाकी रह गई थी, आने वाले वक्त के लिए उन्होंने संभाल के रखी थी। किश्तों में आपको बहुत सारी बातें हैं, पता चलेगी तो प्लीज़ बी प्रिपेयर्ड। फ़िलहाल नॉमिनेट किया Munawar Faruqui ने और मुनावर ने नॉमिनेट किया तो आयशा ने भी उनको नॉमिनेट किया। अब एक इंसान नॉमिनेट कर सकता है, लेकिन दूसरा इंसान नॉमिनेट नहीं कर सकता है। एक इंसान नेशनल टेलीविज़न पर आकर के एक इंसान की पर्सनल लाइफ जितनी भी धज्जियाँ उड़ानी है, वो उड़ा सकता है, लेकिन सामने वाला पर्सन अपने आप को डिफेंड भी नहीं कर सकता, एक रीजन भी नहीं दे सकता है। अगर वो रीजन दे देगा ना तो फिर उस इंसान की चार पाँच और चीज़ें बोली जाएँगी। ये चीज़ दिखाता है Ayesha Khan की आप कितना ज़्यादा गिर रहे हो। अभी तक के मैंने ऐसी चीज़ें नहीं बोली है। मैं चीज़ों को समझ रही थी कि हाँ मुनावर ने गलती करी है, लेकिन मुनावर ने उसी नेशनल टेलीविज़न पर आपसे माफ़ी मांगी और उसके लिए वो हर्ट भी रहा है। लेकिन आप लगातार गिराते ही रह रहे हो बार बार जैसे जैसे ही वक्त गुजर रहा है ना, आप बहुत गंदा गेम खेल रहे हो ताकि मुनावर जीत ना सके। देखिए, जिसको ऊपर वाला खड़ा करता है ना तो गिराने वाले ना गिरा नहीं पाते हैं। फ़िलहाल यहाँ पर Ayesha Khan ने धमकियाँ दे दी है। धमकियाँ ये है कि रिश्ते बेच करके आया है, एक और लड़की है, क्या बोल करके आया है मतलब कुछ ना कुछ जो भी चीज़ें, तू लायर है, मैंने तुझे कॉल आउट नहीं किया है, दो चार बातें और है जो कि अब मैं बताऊँगी, चिथड़े उड़ाऊँगी, जो होना है हो जाए, ये सारी चीज़ें Ayesha Khan बोलती हुई नज़र आ रही है, जिसके बाद गार्डन एरिया में Munawar Faruqui का कहना है कि बहुत ज़्यादा चीज़ें पर्सनल अब जा रही हैंगी, पर्सनल बातें आ रही हैं और मुझे ना अब इस पर बात करनी है। फ़िलहाल एक बंदी ने तमाशा बना करके रख दिया नेशनल टेलीविज़न पर एक इंसान का, सिर्फ़ शो के लिए। आज भी मैं बोलूँगी सिर्फ़ शो के लिए, बिग बॉस में आने के लिए, बिग बॉस में टिके रहने के लिए ये सारी चीज़ें की जा रही हैं। एटलीस्ट आयशा आप इतना दिमाग तो लड़ा लेते, शुरुआत से आ जाते शो में तो कम से कम एज अ कंटेस्टेंट के तौर पर, चाहे वो घर वाले हों चाहे वो बाहर वाले हों, आपको देखते तो कहीं, लेकिन आज वो कहीं भी नहीं देखते हैं। फ़िलहाल क्या कहना है आपका, कमेंट करके ज़रूर बताइए। Thank you.